सभी देखने वालों का खैर मकदम है, स्वागत है। आज बनाते हैं ये बहुत ही लजीज सा दही आलू चाट पूरी। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए हमने पहले वीडियो अपलोड किया है ये पूरी का, तो आप उसको देखिए, pani Puri का है वो रेसिपी। इसको हमने वन फोर्थ कप सूजी लिया है, वन फोर्थ कप मैदा लिया है, उसमें नमक है और टेस्ट के अकॉर्डिंग उसमें एक चुटकी आप डालिए बेकिंग सोडा और इसको नरम आटा गूँध लीजिए, जिसे कि रोटी का आटा होता है, और बेल करके इसकी इस तरह से पूरी निकाल लीजिए और इसको गरम तेल में फ्राई कर लीजिए। डिटेल्ड वीडियो है वो pani Puri का, उसमें आप जा कर के देखिए, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। तो ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फूली फूली पूरियाँ आपकी बनेंगी। इसको हम बना लेते हैं, उसके बाद अपना चाट की तैयारी करते हैं। ये दही है, चार से पाँच चम्मच है ये दही, और इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। बहुत पतली दही नहीं है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा हम काला नमक और इसको मिक्स कर लेते हैं। ये उबला हुआ आलू है, इसको छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है हमने। और इसमें हम डालेंगे ये भुने हुए ज़ीरे का पाउडर है वन एट्थ टी स्पून, और चाट मसाला पाउडर है वन फोर्थ टी स्पून। ये एक बड़े साइज़ का आलू था, उसको छोटे छोटे पीसेस में हमने काट लिया है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और चटनी है, ये मीठी चटनी है और ये हरी चटनी है धनिए की, तो दोनों अपने ज़रूरत के हिसाब से ले लीजिए। ये अनारदाना है। और एक मसाला बनाएंगे हम, काला नमक लेंगे वन फोर्थ टी स्पून, ज़ीरे का पाउडर है वन फोर्थ टी स्पून, ये गोल मिर्च का पाउडर है चार पिंच वन एट्थ टी स्पून है, और चाट मसाला पाउडर है वन फोर्थ टी स्पून, और रेड चिली पाउडर है one fourth teaspoon, Kashmiri red chilli है ये। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे। ऊपर से इसमें हम डालने के लिए ये मसाला हमने तैयार किया है। और छः से सात पूरी हम लेते हैं और इसको बना के दिखाते हैं। ये देखिए कितना क्रिस्प है। तो इसको तोड़ लेंगे बीच से थोड़ा थोड़ा। इसमें डालेंगे आलू और तो दो पूरी को हमने क्रश कर लिया है बारीक, इसको भी थोड़ा थोड़ा इसमें हम डालेंगे और अपना मसाला थोड़ा सा डालेंगे। फिर डालेंगे इसमें धनिया की चटनी, सब अपने हिसाब से आप डाल लीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग। मीठी चटनी डाल दिया। और इसमें अब हम ये सेव डाल रहे हैं, मोटा वाला ही है मेरे पास, तो इसी को हमने डाल दिया है इसमें। अनारदाना है। अब इस पे के ऊपर हम दही डालेंगे, तो दही अच्छे से डालिए अंदर तक जाए। और इसके ऊपर डालेंगे चटनी, हरी चटनी।
अब इस पर हमने जो मसाला बना करके रखा था उसको हम थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे और सेव डालेंगे, अनारदाना डालेंगे इसके ऊपर और सर्व करेंगे। आपको रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर हिट करिए कि आपको रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।